आप हैं bihar samvaddata के साथ और मैं हूं मनोज चतुर्वेदी। जदयू ने लालू यादव के लिए अपने दरवाजे पर अलीगढ़ का ताला लटका दिया है, लेकिन लालू यादव ने अपने एक बयान में कहा है कि हमारे दरवाजे तो हमेशा खुला रहते हैं, यानी कि नीतीश के तरफ लालू यादव ने फिर एक छोटा सा हरा चारा फेंका है उन्होंने, और फेंका इसलिए है कि शायद अनबन दिखने लगी है एनडीए डबल इंजन की सरकार में भी कहीं ना कहीं, क्योंकि जो एनडीए का फेसबुक, जदयू का और बीजेपी के फेसबुक और तमाम जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, एक तरफ भाजपा लिखती है कि हम जो हैं एनडीए की सरकार में नौकरियों की शुरुआत हो चुकी है, लेकिन वहीं जदयू जो है वो लिख रहा है कि जदयू के शासनकाल में देख लीजिए फिर से नौकरियों की शुरुआत हो चुकी है। और नीतीश कुमार को भी जब अलग हटना होता है तो इसी तरीके की खुराफात वो शुरू कर देते हैं। और अभी एक हफ्ते भी नहीं हुए हैं, खुराफात जदयू के सोशल मीडिया पेज पर शुरू हो चुका है। ताला लटकाने से लेके कन्हैया प्रसाद से कल, कन्हैया कुमार से कल गया में माइक छीनने तक की पूरी घटना पर हम बात करेंगे। और उसके साथ हमारे साथ भाजपा के प्रदेश के प्रवक्ता हैं राकेश सिंह। राकेश जी, लालू जी ने दरवाजा खोल के रखा है, आइए नीतीश जी आइए,
फिर मौका देंगे, आएंगे तो
अब आएंगे तब देखेंगे।
मौका दे सकते हैं।
मतलब दरवाजा खुला हुआ है नीतीश जी के लिए क्या?
खुला ही रहता है दरवाज़ा, में क्या कर। चलो अब भाग।
क्या कहना है?
देखिए, अब भ्रष्टों और बेईमानों के दरवाजे पर, उनके घर पर कोई नहीं जाएगा। bihar की जनता ने पूर्व में ही तय कर लिया था कि इन भ्रष्ट और बेईमानों के लिए दरवाजे बंद कर देना है और ये दरवाजा बंद रहेगा। नीतीश जी ने कहा है, सदन में कहा है कि अब इनके साथ नहीं जाना है। हम एक दो बार गए थे, लेकिन अब रहेंगे हम पुराने साथी के साथ। क्योंकि आपको भी पता है उनको जिस प्रकार से प्रताड़ित किया गया, हम लोग विपक्ष में थे, हम लोग बोलते थे उनको प्रताड़ित किया जा रहा है और उनको प्रताड़ित किया जा रहा था, और उस प्रताड़ना से तंग आकर दूसरे बात, एक तरफ इन भ्रष्टों बेईमानों ने लूट मचा रखा था bihar में, इससे तंग आकर उन्होंने कहा ना कि ये लोग गड़बड़ कर रहे थे इसलिए हम इन लोगों के साथ आ गए, ये हमारे पुराने साथी हैं, ये लोग गड़बड़ नहीं करेंगे, ये लोग गड़बड़ करने वाले नहीं हैं।
तो bihar में लालू जी के लिए और ये भ्रष्ट लोगों के लिए दरवाजा बंद हो गया है।
दरवाजा तो आप भी बंद किए थे, आप तो वेंटिलेटर तक नहीं छोड़े थे, कहते एकदम रोशनदान तक बंद है।
हमने दरवाजा बंद कर दिया था, इसलिए बंद किया था कि नीतीश जी भ्रष्टों के साथ चले गए थे, बेईमानों के साथ चले गए थे। जब उन्होंने कहा कि नहीं अब इनके साथ नहीं रहना है, bihar को बचाना है, आप विपक्ष में हो गए हैं लेकिन आप भी जनता के प्रतिनिधि हैं, bihar को बचाना है, इसलिए हम लोग साथ हो जाएं, तब दरवाजा खोला गया। लेकिन भ्रष्टों के लिए दरवाजा नहीं खुलेगा। नीतीश कुमार कम से कम भ्रष्ट तो नहीं है, छवि तो ईमानदार है। भ्रष्टों की गोद में बैठ गए थे, भ्रष्टों की गोद में जाने लगे थे, तो हम लोग कहा कि आप लोग जाइए। तो भ्रष्टों से बचाना है, bihar में स्थिर सरकार, ईमानदार सरकार बनाना है, विकास करने वाली सरकार बनी है और bihar में विकास को चार चांद लगने वाले हैं।
लेकिन विकास नीतीश कुमार को पचता नहीं है। हर 15-16 महीने के बाद जो तलाक लेने वाली उनकी आदत है, कितना बार तलाक होगा? और तलाक का लक्षण फिर शुरू हो गया है एक हफ्ता के अंदर। वो अपना पेज पे लिख रहे हैं जदयू सब कर रहा है और आप लोग लिख रहे हैं एनडीए, आप बड़ा भाई बन रहे हैं और भागल फिर रहे हैं।
देखिए, लालू जी जो सपने देख रहे हैं, लालू जी जो सपने देख रहे हैं, वो सपना अब साकार नहीं होगा। और हम आपको बता दें, 15 में 22 सीट पर गए थे और फिर कह रहे हैं, मुख्यमंत्री जी ने उस दिन भी कहा, हमारे दोनों डिप्टी सीएम ने कहा कि इस बार इनको धूल चटा देना है। हम तो बता रहे हैं 22 सीट पर सिमट गए थे 15 में, और 25 में 25 सीट भी नहीं आने वाली है। आप नोट कर लीजिए, 22 से भी नीचे जाने वाले हैं। और इन भ्रष्टों के लिए bihar की जनता ने दरवाजा बंद कर दिया है। ये कहे हैं कि हम जाएंगे जनता के बीच, किस मुंह से जाइएगा? इसलिए जाएंगे आप कि 17 महीनों में लूट मचाया था, अपराधियों के द्वारा सरकार के अधिकारियों को मरवाने का काम किया, सरकार के अधिकारियों को पिटवाने का काम किया। यही बताने जाएंगे कि हमने 17 महीनों में इन विकास कार्यों को किया है, हमको वोट दे दिए इसलिए कि हम bihar को लूट कर दें, लूट लें। ये लूट की छूट अब bihar में नहीं मिलने वाली है, बेईमानों को सत्ता नहीं मिलने वाली है।
राकेश जी, एक बात कही जा रही है कि आप हमेशा से राजनीतिक गलियारों में भी चर्चा आ रही है कि नीतीश जी जो हैं इंडी गठबंधन को बनाया, उसको एक रूपरेखा देने की तैयारी की, लेकिन भाजपा जो है सबसे ज़्यादा इंडी गठबंधन से ही घबराई हुई थी और नीतीश जी से खास करके कि नीतीश जी गठबंधन से अलग हो जाए, और उस मंसूबे में आप लोग कामयाब हुए। और आज देखिए गठबंधन, तो भाजपा जो है नीतीश जी को ही सिर्फ क्यों, तमाम जो बड़े बड़े गठबंधन, जो बड़े गठबंधन में जो लोग हैं उनको भी लेके, और आते ही आपके यहाँ सब धुल जाते हैं। अजीत पवार शरद पवार के भतीजे धुल गए, 2400, यही प्रधानमंत्री कहते थे 2400 करोड़ का घोटाला है, ये धुल गए आपके यहाँ के। तमाम जो लोग हैं आपके यहाँ आ रहे हैं, सही हो जा रहे हैं, अलग जा रहे हैं, गलत हो जा रहे हैं। कल आप लोगों ने एक काम किया है, भाजपा ने किया है राजनीतिक गलियारों में, आपने कांग्रेस का जो है अकाउंट फ्रीज करा दिया फटाक से, 266 करोड़ रुपया फ्रीज कर दिए उसके, आपने रोकने की कांग्रेस को एक तरह से वित्तीय मार दे दे के कोशिश की। आखिर क्यों ये सब?
देखिए, सबसे पहले बता दें, जो भ्रष्ट लोग हैं उसकी जांच हो और भ्रष्टाचारियों को प्रश्रय देने की बात नहीं होनी चाहिए। जिस प्रकार से भ्रष्ट लोगों ने देश को लूटने का प्लानिंग किया था, bihar में इंडी गठबंधन की शुरुआत हुई, नीतीश जी को झांसे में रखने का प्रयास किया गया। नीतीश जी को कहा संयोजक बनाएंगे, क्या किया? ये भ्रष्ट बेईमान किसी ईमानदार को संयोजक बनने देता है? ये भ्रष्टों ने पहले से तय कर दिया था। ये लालू प्रसाद जी की पुरानी आदत रही है और लालू प्रसाद जी हमेशा सबको ठगने का काम करते हैं। जिस प्रकार से मुलायम सिंह पहले भी कहा, आपके चैनल पर भी कहा था कि मुलायम सिंह जी को जिस प्रकार से लालू प्रसाद ने ठगने का काम किया, उसी प्रकार से नीतीश जी को ठगने का प्रयास कर रहे थे। नीतीश जी समझ गए कि बेईमान सब चाह रहा है, कुछ षड्यंत्र करना चाह रहा है, हमको फंसाना चाह रहा है, हमको फंसा के चाह रहा है अपनी सत्ता में पहुंच जाए और हमको कुछ मिले भी नहीं, हमको कोई सम्मान भी न दे।
ठगने का काम तो उस समय की बात मैं आपको याद दिला दूं कि रामसुंदर दास एकदम मुख्यमंत्री बनने वाले थे और आप लोगों ने लालू का सपोर्ट करके बना दिया मुख्यमंत्री। ठगने वाला काम तो आप लोग भी करते हैं उस समय की राजनीति देखा जाए तो।
ठगने वाली काम हम लोग ने, रामसुंदर दास जी हम लोग के एनडीए गठबंधन से एमपी बने हाजीपुर से, ये भी आपको पता होनी चाहिए, ये भी पता होनी चाहिए।
बाद में ना, बाद
ये हम लोगों ने ठगने का काम नहीं किया था, उस समय के नेताओं ने ठगने का काम किया था।
में
आपको पता होना चाहिए कि ये भारतीय जनता पार्टी उसमें कहीं नहीं थी।
सपोर्ट था आप लोग।
ये सपोर्ट हमने सरकार को किया था, व्यक्ति को नहीं किया था, उस पार्टी को किया था, किसी व्यक्ति को नहीं किया था। लेकिन आपको बता दें, लालू प्रसाद जी आज बड़े बड़ी बातें करते हैं, भ्रष्टाचार के आगोश में डूब गए। लालू प्रसाद जी गरीब घर से आते थे। भारतीय जनता पार्टी को लगा था कि एक गरीब का बेटा अगर मुख्यमंत्री बनने चला है तो उसको बना दिया जाए, लेकिन बेईमानी पर उतरिएगा, भ्रष्टाचार करिएगा तो आपके साथ रहेंगे, आपका विरोध करेंगे। वो अपना बेटा भी क्यों ना हो, अपने घर का भी कोई क्यों ना हो, अपनी पार्टी का भी क्यों ना हो, उसका विरोध होगा। और यह विरोध हुआ और भ्रष्टों का विरोध करेंगे, हम लोग करते रहे हैं। और किसी को कोई शंका है भारतीय जनता पार्टी के किसी नेताओं पर तो लिख के देना, उसकी भी जांच होगी।
Bihar में भाजपा के अगड़ी जाति के नेता नाराज चल रहे हैं। अब एक भी राजपूतों को कहीं ये नहीं मिल रहा है, कोई पद नहीं मिल रहा है bihar में। Bihar में ब्राह्मण नेताओं को इंपोर्ट करके लाया जा रहा है। देख लीजिए, भाजपा में बाहर से नेता इंपोर्ट करके आ रहे हैं, गुजरात से लेके दिल्ली से इंपोर्ट करके आ रहे हैं। क्या bihar भाजपा में अगड़ी जाति के नेताओं की कमी हो गई है क्या?
Bihar में और देश में, ये देश की पार्टी है। और आपको पता होगा पिछले दिनों संजय सेठ जी को उत्तर प्रदेश से राज्यसभा में भेजा गया। भारतीय जनता पार्टी एक परिवार है, बड़ा परिवार है, किसी को कहीं से भेजा जा सकता है। ये पार्टी है, ये घर है, इस घर में कोई भी व्यक्ति आके रह सकता है। ये मंदिर है, इसमें कोई भी आके पूजा कर सकता है, कहीं भी पूजा कर सकता है, जिसको जहां इच्छा हो रह सकता है, जहां से इच्छा हो वहां से राजनीति कर सकता है। आपको पता होना चाहिए, महाराष्ट्र के जॉर्ज फर्नांडिस जी थे, Bihar की जनता ने उनको समर्थन देके कई बार लोकसभा में भेजने का काम किया। ये Bihar की अपनी आदत रही है, Bihar तो पहले से भी आगे रहा है, इसलिए इस पर इस तरह की बातें नहीं होनी चाहिए। राजनीति कोई कहीं से कर सकता है, ये अपना देश है, ये देश क्या है, एक अपना घर है, अपना एक मंदिर है, इसमें कोई कहीं से चुनाव लड़ सकता है। इस
जॉर्ज फर्नांडिस को Bihar के लोगों ने सपोर्ट किया, वही कन्हैया प्रसाद को Bihar के लोग दुत्कार दे रहे हैं, माइक छीन ले रहे हैं गया में।
देखिए, तो कांग्रेस की पुरानी आदत रही है, कांग्रेस को किसी उभरते नेता या कांग्रेस की पुरानी ये अंदर की लड़ाई है, ये कांग्रेस की आदत रही है किसी को आगे न जाने दो। ये परिवारवादी पार्टी है, परिवारवादी पार्टी में किसी को आगे जाने देने की छूट नहीं होती है। उसको
Bihar में ये नारा लगने लगा कि इस बार तेजस्वी सरकार, तेजस्वी निकल भी रहे हैं यात्रा में अपनी 1.5 लाख नौकरियों का पूरा रिजल्ट लेके।
वही तो हम बता रहे हैं कि क्या तेजस्वी यादव बताएंगे कि पिछले दिनों बेली रोड में जिस प्रकार से एक अधिकारी को उनके परिवार के लोगों ने मार के ये उनके चेहरे को खराब किया था।
राकेश जी, Bihar की गांव में, सुदूर गांव में रहने वाली जनता ये नहीं देखती है, वो देख रही है कि रोजगार मिला है, 1.5 लाख दिया है, और वही लोग प्रचार कर रहे हैं जिनको मिला है।
1,75,000 पिछले एनडीए सरकार की बहाली निकाली गई हुई थी। नियोजित शिक्षकों को इन्होंने नहीं बहाल किया था, सिपाहियों को इन्होंने बहाल नहीं किया था। और ये सब अगर कुछ श्रेय लेना चाहते हैं तो ये क्यों नहीं श्रेय लेना चाहते हैं कि बालू माफियाओं का मन कौन बढ़ाया था, ये दारू माफियाओं का मन कौन बढ़ाया था, ये जमीन माफिया को मन कौन बढ़ाया था, और ये जो अधिकारी को पीटने वाले थे उनको मन कौन बढ़ाया था? इसके जवाब देंगे तेजस्वी
तो सम्राट जी भी,
यादव जी को इसका जवाब देना होगा Bihar की जनता को। 15 वर्षों तक इनके पिताजी ने और इनके माताजी ने Bihar को लूटने का काम किया और तेजस्वी यादव ने 17 महीने में 17 महीने में ही वो नमूना दिखाने का काम किया। इसलिए नीतीश कुमार भागे। नीतीश कुमार ने तय किया कि इन भ्रष्ट, बेईमान और अपराधियों को संरक्षण देने वालों के साथ नहीं रहना है। और bihar की जनता का भी ध्येय यही है, यही सपना है। 5 में हम लोग क्यों सरकार में आए? नीतीश जी के नेतृत्व में जो भारतीय जनता पार्टी और जदयू की जो सरकार और एनडीए की सरकार बनी थी, क्यों आए थे? लालू जी से तंग थे, तबाह थे, तब तो हमारे देश bihar की जनता
सारी बातें आपकी मान लिया तो लेकिन क्या आप आईजे प्रवक्ता के रूप में आप ये कह सकते हैं कि नीतीश कुमार ने अपने दोनों उप मुख्यमंत्रियों को इतनी छूट दे दी है कि जैसा कि मंच से हमेशा सम्राट चौधरी कहते रहे कि मेरे आने के बाद या तो bihar में जितने तरीके के माफिया हैं वो नेपाल जाएंगे या गया में उनका पिंडदान होगा। कब से शुरुआत होगी इसकी?
जाएंगे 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 बहुत जल्द उन लोगों को।
17 महीने बीत जाएंगे जाएंगे जाएंगे।
17 महीना कहाँ बीता है अभी? अभी तो 15 दिन भी नहीं हुए हैं, अभी तो विस्तार भी नहीं हुआ है, विभाग भी नहीं बटा है। सब कुछ होगा, सब आपके सामने में होगा। आपने सरकार देखी है इंडिया की और आपने नरेंद्र मोदी की सरकार को देख रहे हैं, और ये जो चल रहा था सरकार bihar में उसको भी देखा है। सबके आचरण अलग हैं, सबको काम करने के तरीके अलग हैं। हम लोग जब सरकार में आए थे bihar में लगा था कि उद्योग का जाल बिछने लगेगा, लेकिन बेईमानों की भ्रष्टों ने देखा कि नीतीश जी को फंसा लो, bihar में विकास का काम नहीं होने दो। नीतीश जी ने कहा हम 2 बार इनके साथ चले गए, लेकिन अब नहीं जाना है, क्योंकि ये लोग विकास विरोधी हैं, ये लोग bihar को विनाश के रास्ते पर ले जाना चाह रहे हैं। इसलिए हम भारतीय जनता पार्टी है, पुराने साथी, हम इन्हीं के साथ रहने वाले हैं, अब इन्हीं के साथ रहेंगे।
लालू यादव ने अपने दरवाजे खोल रखे हैं हमेशा, 24x27 जो है एकदम उनका खुला हुआ है नीतीश कुमार के लिए। लेकिन नीतीश कुमार के जो प्रवक्ता हैं, मुख्य प्रवक्ता, वो कहते हैं कि हमने भाई ताला लगा दिया है अलीगढ़ का अपने दरवाजे पे लालू यादव के लिए। ये तमाम बातें जो हैं राजनीति में होते रहती हैं। बीजेपी ने भी अपने रोशनदान तक नीतीश कुमार के लिए बंद कर दिया था, लेकिन किसी न किसी तरीके से उस रोशनदान में भी सेंध लगा ही दी नीतीश कुमार ने। अब देखना यह है कि 17 महीने करीब सरकार के हैं और फिर से जो सुगबुगाहट राजनीतिक गलियों में शुरू हो गई है कि जब नीतीश से आगे टपकने की कोई कोशिश करता है तो नीतीश अपने पीछे हट जाते हैं। जैसे ही भाजपा, जैसा सोशल मीडिया से दिखने लगा, जैसे अब भाजपा आगे निकलने की कोशिश करेगी, नीतीश के जो स्वर हैं वो बदलना शुरू हो जाएंगे। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।